डायबिटिक फुट क्या होता है और इसके ऊपर आपके क्या विचार हैं?
डायबिटिक फुट एक क्रॉनिक कॉम्प्लिकेशन है डायबिटीज़ का। क्योंकि लंबे समय के बाद जैसे कि नसों में कमजोरी आ जाती है, इस वजह से कई बार जो हमारे शरीर के दूर के हिस्से हैं जैसे पैर, जिनके उपयोग से हम लोग चलते फिरते हैं, तो अक्सर करके इनमें छोटी मोटी जब चोट लग जाती है और वहाँ पे यदि सुन्नपन है, नसों की कमजोरी है, तो मरीज को अक्सर करके पता नहीं चलता, उसको दर्द नहीं होता, तो वो अपनी चोट को नेग्लेक्ट कर देता है। और ऐसे में यदि उसकी शुगर का स्तर ठीक नहीं है, यदि वहाँ पे रक्त का संचार ठीक नहीं है, तो उसकी वो चोट आराम से ठीक नहीं होती, हील नहीं होती है और वो एक अल्सर का फॉर्म ले लेती है, जिसमें कई बार जो अल्सर है वो despite of very good treatment वो ठीक नहीं होता है और हम अल्सर को काफ़ी बिगड़ता हुआ, इन्फेक्शन होता हुआ देखते हैं और ऐसे में विकराल रूप धारण करने पर हमें कई बार मरीज का पैर काटना पड़ता है, एम्पुटेशन करना पड़ता है। अभी यह समस्या जो है है तो, लेकिन उसका इंसिडेंस प्रेवलेंस थोड़ा कम है, पर जिस प्रकार से आप देख रहे हैं कि डायबिटीज़ का प्रेवलेंस बढ़ रहा है और ज़्यादातर डायबिटिक लोग अनकंट्रोल्ड हैं, तो आने वाले समय में डायबिटिक फुट या एम्पुटेशन, जिसमें हमें मरीज के अंग को भंग करना होता है, मतलब काटना होता है, एक बहुत ही भयानक समस्या होने वाली है। क्योंकि डायबिटिक फुट जो चीज है वो लंबे समय की डायबिटीज के बाद होती है और जैसे जैसे जो आज की तारीख में यंग डायबिटिक्स हैं या ओल्डर डायबिटिक हैं, इनकी यदि उपयुक्त केयर नहीं होती है तो इनका नंबर काफ़ी बढ़ जाएगा। आज भी डायबिटीज़ को लेकर करीब करीब दो लाख एम्पुटेशन हर साल हो रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि करीब दो लाख लोगों को आ, हर साल अपना पैर गंवाना पड़ता है। वो ऐसी परिस्थिति में चलते हैं, बड़ा मुश्किल है। और ये फिगर यदि बढ़ता है, यहाँ से दो चार दस गुना होता है, तो हम लोगों को बहुत सारे अपंग लोगों की केयर करनी होगी, तो बहुत ही मुश्किल सा सिनेरियो एक बन सकता है। तो डायबिटिक फुट में हम सबको अवेयर होने की जरूरत है, मरीज को अवेयर होने की जरूरत है, डॉक्टर्स को अवेयर होने की जरूरत है कि किसी भी डायबिटिक आदमी में उनके पैरों की छोटी से छोटी चोट को भी गंभीरता से लें, अच्छा इलाज दें, अच्छी केयर दें, अच्छा मेडिकल एडवाइस उनको दें, उनको अवेयर कराएं, उनको समय रहते आप सजग बनाइए कि वो अपने शरीर की अच्छी केयर करें और आने वाले संभावित एम्पुटेशन के खतरे से हमें मरीज को बचाना है। अंग भंग होने से हमें किसी भी हाल में होने से बचाना है। दृढ़ संकल्पित होना है, कसम खानी है डॉक्टर को कि यदि कोई मरीज हमारे पास डायबिटिक फुट से आता है तो हमें उसके पैर को हर हाल में बचा के रखना है और उसके पैर को किसी भी हाल में कटने देने की तक की परिस्थिति में नहीं पहुंचने देना है।